जैसा कि आपने बताया था कि कम्प्यूटर में किसी प्रोग्राम पर कार्रे करने के लिए ओपरेटिंग सिस्टम की आवशक्ता होती है क्या आप हमें ओपरेटिंग सिस्टम के बारे में विस्तार से बता सकती है बिल्कुल रोहन, चलो हम उप्रेटिंग सिस्टम के बारे में विस्तार से विचार करते हैं उप्रेटिंग सिस्टम एक प्रुग्राम है जो कम्प्यूटर के अन्य प्रुग्राम उसे पारस पर एक संबंध स्थापित करने में हमारी सहायता करता है ओप्रेटिंग सिस्टम के बिना कम्प्यूटर बेकार है कई तरह के ओप्रेटिंग सिस्टम उपलब्द होते हैं ओप्रेटिंग सिस्टम प्रयोग करता वह कम्प्यूटर के मध्य एक माध्यम का कारे करता है सभी प्रोग्रामों को चलने के लिए ओप्रेटिंग सिस्टम की आवश्यक्ता होती है परंतो ओप्रेटिंग सिस्टम स्वता ही चालू होता है कम्प्यूटर को चालू करते ही ओप्रेटिंग सिस्टम स्वता ही चालू हो जाता है ओप्रेटिंग सिस्टम के मुख्य कारे हैं यह कंप्यूटर को नियंतरित करता है और उसके सभी भागों को उचित संबंध में लाता है यह उप्योग करता वह कंप्यूटर के मद्धे पारसपरिक संबंधों को सुगम करता है यह इंपुट वह आउटपुट यंतरों को नियंतरित करता है यह कंप्यूटर प्रग्राम के निश्पादन को नियंतरित करता है यह कंप्यूटर की मुख्य मैमरी के प्रयोग को व्यवस्थित रखता है यह फाइलों को व्यवस्तित रखने वह उनसे काम लेने में आपकी सहायता करता है ओप्रेटिंग सिस्टम को दो भागों में वर्गिक्रित किया जा सकता है एक एक कर हम इनके बारे में विचार करते हैं कारेक्टर यूजर इंटरफेस, CUI में किसी तरह के आइकॉन या चित्र नहीं होते है यह केबल लेक वा अक्षरों पर चलता है हम CUI पर लेखिये निर्देश जैसे रीनेम, CLS, CD, MD और DIR या डारेक्टरी पर कमांड निर्देश देकर कारेक कर सकते हैं CUI का एक उदाहरन है डिस्क ओपरेटिंग सिस्टम ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, GUI की प्रश्ट भूमी चित्रवाली होती है और साथ-साथ बहुत सारे आइकॉन भी होते हैं GUI के उदाहरन है Windows XP, Windows NT, Windows 7 और Ubuntu GUI को पुनह दो भागों में विभाजित किया जा सकता है सामपत्तिक, मालिकाना, सौफ्टवेर और स्वतंत्र या मुक्त सौफ्टवेर मालिकाना सौफ्टवेर एक प्रकार का कंप्यूटर सौफ्टवेर है जिसकी अनुग्यप्ति, copyright धारक के विशिष्ट कानुनी अधिकार के अधीन होती है मालिकाना सौफ्टवेर के उपियोग के लिए अनुग्यप्ति की आवशक्ता होती है जो उसकी फीस देने या बुक्तान करने के बाद ही प्राप्त होता है इनका प्रयोग वैद अनुग्यप्ति के बाद ही किया जा सकता है उपयोग करता इनको न तो परिवर्तित न साजह कर सकता है ना ही पढ़ सकता है और ना ही पुनर्वित्रित कर सकता है मालिकाना सॉफ्ट्वेर के सामाने उधाहरण है Microsoft, Apple INC, IBM, Operating System वो Unisys स्वतंत्र या मुक्त सॉफ्ट्वेर वे सॉफ्ट्वेर हैं जिनको उप्योग करता इंटरनेट से बिना किसी फीज के डाउनलोड कर सकता है यह एक खुले लाइसेंस स्रोत के तहट उपलब्ध होते हैं जो उप्योग करता को सॉफ्ट्वेर परिवर्तित करने, साजा करने और पुनरवित्रित करने की आजादी देता है यदि भी परिवर्तन करने के लिए कॉपिराइट अधिकार नहीं दिये गए होते हैं स्वतंत्र या मुक्त सॉफ्ट्वेर के सामान्य उदाहरण है Unix, Linux, Aurora UX और हमें Microsoft Windows के बारे में जानना चाहिए जो की सबसे ज्यादा प्रशुलित अपरेटिंग सिस्टम है अरे हाँ, मैंने Microsoft Windows के बारे में बहुत सुना है Microsoft Windows, Microsoft द्वारा विकसित किये गए एवं बेचे गए graphical interface ओपरेटिंग सिस्टम की श्रंखला है अधिकतर जिन कंप्यूटरों का हम प्रयोग करते हैं उनमें Microsoft Windows का ओपरेटिंग सिस्टम पूर्वस्थापित होता है यदि आपके कंप्यूटर में विंडो ओपरेटिंग सिस्टम नहीं है तो आप अनुग्यप्त प्राप्त सौफ्ट्वेर, प्रमानित सौफ्ट्वेर विक्रेता की यहां से खरीद सकते हैं इसके अतिरिक्त इस सौफ्ट्वेर को Microsoft की वेब साइट से ऑनलाइन भी खरीदा जा सकता है GUI इंटरफेस प्रोग्राम प्रयोग करने वह उनको संगठित करने में आपकी सहायता करता है Windows विजिविग प्रकार के इंटरफेस होते हैं जिसका अर्थ है कि जो आप देखते हैं वही आप प्राप्त करते हैं यदि आपके कंप्यूटर का ओपरेटिंग सिस्टम Windows है तो कंप्यूटर चालू करते ही सबसे पहले दिखने वाली स्क्रीन डेस्क्टॉप कहलाती है आप Windows डेस्क्टॉप का प्रयोग सभी प्रग्राम संचालित करने, संगठित करने में कर सकते हैं डेस्क्टॉप दो भागों में विभाजित होता है मुख्य भाग या Windows डेस्क्टॉप तथा टास्क बार नीचे पतली-पट्टि को टास्क बार कहते हैं टास्क बार में स्टार्ट बटन होता है, जिसके जरिये हम कम्प्यूटर के अन्य प्रोग्रामों तक पहुँच सकते हैं। टास्क बार की प्रिष्ट भूमी को वॉल पेपर कहते हैं। कम्प्यूटर आरंब करने पर सबसे पहले दिखने वाली स्क्रीन डेस्टॉप कहलाती है। डेस्टॉप पर दिखने वाली छोटे-छोटे चितर आइकॉन कहलाते हैं। यह आईकॉन, फाइल, प्रोग्राम और फोल्डर के शॉटकट छोटे रास्ते हैं, जिनके जरिये इनमें आसानी से वह जल्दी से पहुँचा जा सकता है. स्क्रीन के सबसे नीचे क्षितिच के समानांतर पट्टी को टास्क बार कहते हैं. टास्क बार पर एक और स्टार्ट बटन और दूसरे तरफ कई छोटे छोटे आईकॉन वह शॉटकट होते हैं. कंप्यूटर पर चल रहे सभी उप्योजन वह प्रोग्राम टास्क बार पर आईकॉन के रूप में दिखते हैं. कंप्यूटर पर चल रहे सभी एप्लिकेशन वो प्रोग्राम इनी आइकॉन के द्वारा एक्सेस उपयोग किये जा सकते हैं टास्क बार कंप्यूटर पर चल रहे विभिन्न प्रोग्रामों में एक से दूसरे पर जाने का रास्ता उपलब्ध कराता है यदि बहुत सारे एप्लिकेशन प्रोग्राम चल रहे हूँ और टास्क बार पर सभी आइकॉनों के लिए स्थान कम हो तो एक तरह के आइकॉन एक समूह में आ जाते हैं स्टार्ट पटन के द्वारा आप अन्य प्रोग्रामों वो सिस्टम की अन्य उप्योगिताओं का प्रयोग कर सकते हैं स्टार्ट मेन्यू में मौजूद कंट्रोल पैनल का उपयोग कंप्यूटर में विभिन हार्डवेर और सॉफ्टवेर के विन्यासों या सेटिंग को बदलने के लिए किया जाता है. स्टार्ट मेन्यू के Help और Support मेन्यू का उपयोग Windows पर कारे के दौरान आवशक्ता पढ़ने पर सहायता प्राप्त करने के लिए किया जाता है। स्टार्ट मेन्यू की सहायता से आप मात्र एक क्लिक में कम्प्यूटर को बंद कर सकते हैं, Log Off या पुनह चालू कर सकते हैं। समय पर क्लिक करें। तब एक घड़ी वो केलेंडर प्रकट होगा। टास्क पार पर तारीक वो समय पर क्लिक करें। तब समय वो तारीक परिवर्तन लिंक पर क्लिक करें। समय वो तारीक परिवर्तन बटन पर क्लिक करें। समय वो तारीक निर्धारित करें। समय वो तारीक परिवर्तन को सुरक्षित करने के लिए हां पर क्लिक करें। और समय वो तारीक डायलोग कोष्ट पर वापस आएं। परिवर्तन सुरक्षित करने के लिए हाँ पर क्लिक करें, समय व्यतारीख डायलोग कोश्ट को बंद देश्क्टॉप दर्शाने वाली स्क्रीन का वह भाग है जिसे आप कम्प्यूटर लॉग उन करने पर देखते हैं, आइकोनों के पीछे दिखने वाले चित्र, द्रश्य क वाल्पेपर अत्वा डेस्क्टॉप की प्रिश्ट भूमी कहते हैं, जब आप अपने कम्प्यूटर को कुछ समय के लिए निश्क्रिय छोड़ देते हैं, तो एक चित्र अत्वा लेक की चल चित्री की प्रदर्शित होती है, इसे स्क्रीन सेवर कहते हैं, डेस्क्टॉप क प्रिश्ट भूमी परिवर्तित करना। आप अपने कंप्यूटर के वॉल पेपर अथवा डेस्टॉप की प्रिश्ट भूमी आइकोनों को अपनी इच्छा के चित्र और दृश्च से बदल सकते हैं। चित्र का चैन करें और उसे डेस्टॉप की प्रिश्ट भूमी की नियत करें। अंत में सेव या सुरक्षित बटन दबाकर परिवर्तिनों को सुरक्षित करें। स्क्रीन सेवर नियत करना यदि आप डेस्क्टॉब की स्क्रीन सेवर परिवर्थित करना चाहते हैं तो यह प्रक्रिया अपनाए पहला डेस्क्टॉब के खाली स्थान पर उस माउस का दाया राइट क्लिक बटन दबाएं तपस्चाद सूची के वयक्तिक विकल्प पर क्लिक करें तपस्चाद डेस्क्टॉब की स्क्रीन सेवर लिंक पर क्लिक करें तब स्क्रीन सेवर का ड्रॉप डाउन मेन्यू पर क्लिक कर सूची से स्क्रीन सेवर चुने तदपच्चाद स्क्रीन सेवर चालू करने के लिए वेट कॉम्बो बॉक्स से प्रतिक्षा समय के मिनट निर्धारित करें तदपच्चाद प्रिव्यू बटन पर क्लिक कर स्क्रीन सेवर देखें एक कंप्यूटर में ऑप्रेटिंग सिस्टम वो व्यक्तिगत कारिक्रमों के लिए उपलब्ध किसी सूचना को फाइल कहते हैं। एक फाइल, एक दस्तावेज, चित्र, संगीत या चलचित्र हो सकती है। धेर सारे फाइलों को एक स्थान पर रखने के लिए आप एक फोल्डर बनाते हैं। उसे कहीं और पेस्ट कर सकते हैं और उसे आवश्यक्ता अनुसार मिटा भी सकते हैं। हम किसी ड्राइव में एक नया फोल्डर कैसे बनाते हैं। आसान है बस निम्न प्रक्रिया अपनाओ। पहले स्टार्ट बटन को दबा कर स्टार्ट मेन्यू को खोलें। तब कंप्यूटर विंडो या विंडोज एक्स्प्लोर प्रदर्शित करने के लिए कंप्यूटर पर क्लिक करें। तब डी ड्राइव में उपलब्द सामगरी देखने के लिए क्लिक डी ड्राइव पर क्लिक करें। तब नया फोल्डर बनाने के लिए मेन्यू बार में नय फोल्डर पर क्लिक करें। नय फोल्डर को नाम दे सकते हैं और एंटर दबाएं। आप फोल्डर के अंदर भी फोल्डर बना सकते हैं जिसे सब फोल्डर कहते हैं। एक फोल्डर का चैन करें और उसे खोलें। उसमें खाली स्थान पर राइट क्लिक करें तो पॉप अप मेन्यू प्रकट होगा। उसमें सबसे पहले नया पर क्लिक करें और फिर फोल्डर चुनें। एक फोल्डर सुरुजित हो जाएगा। फाइल फोल्डर को खोलने के लिए निम्न का अनुसरन करें। पहले स्टार्ट पटन को दबा स्टार्ट मेन्यू को खोलें। तब कम्प्यूटर विंडो या विंडोज एक्स्प्लोरर प्रदर्शित करने के लिए कम्प्यूटर पर क्लिक करें। तब डी ट्राइव में उप Subfolder या File को आप खोलना चाहते हैं, पर Double Click करें. File या Folder को कैसे सनरक्षित करें या नाम बदलें. जब आप D Drive में Folder या Subfolder या File बनाते हैं, तो स्वच आलत रूप से New Folder या New Text Document के नाम से सनरक्षित हो जाता है. Folder या Subfolder या File का नाम बदलने के लिए उस पर Right Click करें. नए पॉप अप में नाम परिवर्थित करें, Rename चुने. नया नाम लिखें और Enter दबाएं. Folder या Subfolder या File का नाम परिवर्थित हो जाएगा. Windows Operating System में कुछ सहायक सामगरी होती है, जो अत्यांत उप्योगी होती है. हम इन उप्योगी सामगरीयों में से कुछ के विशय में सीखते हैं. इन उप्योगी सामगरीयों को देखने के लिए निम्ण निर्देशों का पालन करें. पहले Start बटन को दबा कर Start मेन्यू को खोलें. तपस्चात माउस से All Program पर चिन्हित करें. उसके बाद Accessories पर क्लिक करें. यहाँ पर विभिन Accessories की सुची होती है. संबंधित Accessories पर क्लिक करें. पेंट का प्रयोग चित्रों को बनाने, परिवर्थित करने एवं फोटो देखने के लिए होता है. आप पेंट का प्रयोग रिक्त पेंट क्षेत्र में चित्रकारी करने अथवा मुझूदा चित्र में चित्रकारी करने में कर सकते हैं. आप चित्र की प्रती लेकर किसी अन्य प्रलेक पर चिपका या पेस्ट कर सकते हैं। हम पेंट का प्रयोग किस प्रकार करें। पेंट का उपयोग करने के लिए सर्वप्रथम स्टार्ट बटन को दबा स्टार्ट मेनू को खोलें। ततपश्चाद माउस से All Program पर चिन्हित करें। उसके बाद Accessories पर क्लिक करें। यहाँ पर विभेन Accessories की सूची होती है। Accessories पर क्लिक करें और Paint को चुनाव करें। तब Paint Window दिखने लगेगा। आप देखेंगे कि Paint Window चार भागों में विभाजित है। Paint Button, Quick Access Toolbar, Drawing Area, एवं Ribbon पेंट बटन के साथ आप कई तरह के कारेक कर सकते हैं। Paint Button के विभिन विकल्प हैं। खोलें, Open, नया, New, संरक्षित करें, Save और चापें, Print। Quick Access Toolbar अक्सर प्रयोग में लाई जाने वाले उपकरन जैसे Save, Redo और Undo तुरंत उपलब्द कराने में आपकी सहायता करता है। Ribbon में दो टैब होती हैं, Home और View. Home टैब उन उपकरनों को उपलब्द कराता है, जो चित्र बनाने अथवा उसे सुधारने में प्रयोगत होते हैं। यह clipboard, brush, tool, shape और color आदी होते हैं। Clipboard में तीन विकल्प होते हैं, Cut, Copy व पेस्ट। जिन विकल्पों का प्रयोग कर आप paint पर चुनी गई वस्तु को काट सकते हैं। प्रतिलीपी या प्रतिबिम्ब बना सकते हैं, अथवा चिपका सकते हैं। यह विकल्प एक ही विशे को कई बार प्रयोग करने में आपकी सहायता करता है। प्रतिबिम्ब का चुनाव आपको उन विशे को चुनने वस्तु करने में सहायता करता है, जिनको आप चैनित करना चाहते हैं, काट चाट करना चाहते हैं, आकरती में परिवर्तन करना चाहते हैं, अथवा गुमाना चाहते हैं। उपकरण टूल का चैन आपको विभिन उपकरण उपलब्द कराता है, जिससे आप आकरिती बना वसंपादित कर सकते हैं. यह उपकरण है पैंसिल, रंग भरना, लिखना, मिटाना, रंग उठाना और बढ़ा करना. ब्रश में नीचे की और खुलने वाला एक मेन्यू होता है, जिससे आप चित्र बनाने के लिए विभिन प्रकार के ब्रशों का चैन कर सकते हैं. आकरितियां विकल्प से आप अपने चित्र को विभिन आकरितियां दे सकते हैं. रंग विकल्प से आप अपने चित्र में विभिन रंग भर सकते हैं दीदी तुमने यह भी कहा था कि Microsoft Windows के विप्रीत यहां मुफ्त ओपरेटिंग सिस्टम भी उपलब्ध हैं क्या तुम इसके बारे में और ज़्यादा अजागती हो? हाँ रोहन, Linux एक बहुत प्रसिद्ध मुक्त अथवा खुले स्रोथ का ओपरेटिंग सिस्टम है यह सॉप्ट्वेर सबके लिए मुफ्त है और इंटरनेट से डाउनलोड भी किया जा सकता है चलो हम इस पर नजर डालते हैं Linux, Unix, ओपरेटिंग सिस्टम एक बहुत ही जानामाना वर्जिन है जो Linus Storewalls द्वारा विक्सित किया गया है Linux, Microsoft Windows जैसे दूसरे ओपरेटिंग सिस्टम की तरह होता है Linux की सबसे खास बात यह है कि यह बहुत ही गतिशील है उपियोग करता इस सौफ्टवेर को विक्सित करने, संशोधन करने अथवा प्रसारित करने के लिए स्वतंत्र है Linux को दो अलग तरीकों से प्राप्त किया जा सकता है Free Download अथवा वितरन का उपियोग कर Linux दुनिया भर में करोडों उपियोग करता हों द्वारा सफलता पूर्वक उपियोग किया जा रहा है Linux की सभी आवश्यक भागों को इंटरनेट से बिल्कुल मुफ्त डाउनलोड किया जा सकता है Linux उपियोग करने का एक वेकलपिक रास्ता है जो विभिन कंपनियों द्वारा पेश किया जा रहा है और जिसमें विभित प्रकार के एप्लिकेशन वो इंस्टॉल करने वाले प्रुग्राम जुड़े हैं जो Linux के अधिश्ठापन को आसान कर देते हैं एक बहुत प्रसिद Linux का वितरन करता होता है जिसे अबंटू कहते हैं जो कॉनिकल कंपनी द्वारा वितरित किया जाता है अब हमें अबंटू के बारे में सीखना चाहिए अबंटू एक स्वतंत्र मुक्त सॉफ्ट्वेर प्लेटफॉर्म है जो स्मार्टफोन, टाबलेट और कंप्यूटर के द्वारा हर जगा चलाया जाता है अबंटू में एक ग्राफिकल यूजर इंटरफेस या GUI होता है जो इसे विंडो अथवा Android जैसे दूसरे प्रशुलित ओपरेटिंग की तरह बनाता है अबंटू के वर्जिन 12.10 डिफॉल्ट डेस्टॉप वातावरन के रूप में यूनिटी का उप्योग करता है यूनिटी डेस्टॉप प्रश्ट भूमी और दो बार रखता है जिसे मेन्यो बार और लॉंचर कहते हैं मेन्यो बार डेस्टॉप के शीर्श पर स्थित क्षेतिज पट्टी है लॉंचर एक खड़ी पट्टी है जो मेन्यो बार के बाई तरफ होती है मेन्यो बार में सामाने कारे शामिल होते हैं जो अबंटू 12.10 में उप्योग होते हैं जो आइकन्स मेन्यू बार के दाहिने तरफ होते हैं, उसे संकेतक शेत्र कहते हैं। कीबोर्ड सूचक आपके कीबोर्ड, ले आउट चुनने और कीबोर्ड प्रात्मिक्ताओं को बदलने की अनुमती देता है। संदेश सूचक में सभी सोशल एप्लिकेशन को शामिल किया जाता है, जो ततकाल इंस्टेंट मेसेंजर क्लाइन्ट, इमेल क्लाइन्ट, माइक्रो ब्लॉगिंग एप्लिकेशन और दूसरे समान एप्लिकेशन को सम्मिलित रखता है। नेटवर्क सूचक आपको तार्युक्त अत्वा तार्मुक्त नेटवर्क को आसानी से जोड़ने और नेटवर्क कनेक्शन को प्रबंधित करने की अनुमती देता है। ध्वनी सूचक ध्वनी की मात्रा के रूप में अच्छी तरह से उप्योग अपने म्यूजिक प्लेयर और ध्वनी सेटिंग्स समायोजित करने के लिए एक आसान तरीका प्रदान करता है। घड़ी सही समय प्रदर्शित करती है और केलेंडर समय और तारीक सेटिंग्स का उप्योग करने के लिए आसान तरीका उपलब्द कराता है। यूजर मेन्यू आपको अलग-अलग उप्योग करता हूँ और ओनलाइन सामगरी और उप्योग करता खातों के बीच परिवर्तन करने की अनुमती देता है। प्रब्द कराता है। एप्लिकेशन मेन्यू एक प्रणाली है जहां किसी एप्लिकेशन में विभिन कारे जैसे परिवर्तन करने देखने आदी को निश्पादित किये जा सकते हैं। यहें डेस्क्टॉप के मेन्यू बार में खुद को उपर रखकर एप्लिकेशन को सक्षम करेगा। इसलिए इस एप्लिकेशन को देखा और इस्तेमाल किया जा सकता है। माउस को मेन्यू बार से दूर ले जाने पर डेस्क्टॉप फिर से दिखाई देने लगता है। यूटिलिटी का वह फीचर जो एप्लिकेशन दिखाता है एप्लिकेशन के मेन्यू केवल जब जरूरत होती है जब ये नेट बुक और लेप्टॉप उप्योग करताओं के लिए फायदे मन्द होता है और इसे अधिक मुक्त वर्क स्पेस प्रदान करता है। उर्धवादर पट्टी के आइकन्स जो स्क्रीन के बाई तरफ होते हैं लॉंचर कहलाते हैं। जब ये लॉंचर चलाया जाता है तो ये है सक्रिया आइकन्स के एप्लिकेशनों को आसान पहुँच प्रदान करता है। लॉंचर में सबसे उपर पहला आइकन डैश कहलाता है जो एक निरनायक खोज वो मूल तत्व है। एक एप्लिकेशन को लॉंचर से रन करने अथवा पहले से रन हो रही एप्लिकेशन को प्रदर्श्रित करने के लिए एप्लिकेशन आइकन पर क्लिक करते हैं। Foreground में Application अपने आइकन के दाहिनी तरफ एक अकेले सफेद त्रिकोन के द्वारा संकेतिक किया जाता है। Launcher के द्वारा Application जोड़ना और हटाना एक Application को जोड़ने के लिए Launcher के Application आइकन पर दाहिने क्लिक करके और Launcher के Lock का चैन करके Application को रन करें। लॉंचर से एक एप्लिकेशन को हटाने के लिए, पहले एप्लिकेशन आइकन पर दाहिने क्लिक करें, फिर अनलॉक से लॉंचर का चैन करें. डैश एक उजार है, जिसकी मदद से आप कम्प्यूटर पर एप्लिकेशन, वो फाइलों का तेजी से पता लगा सकते हैं, वो उन तक पहुँच सकते हैं. डैश का पता लगाने के लिए, लॉंचर के सबसे उपर वाले आइकन, जिस पर अबंटू का प्रतीक चिन बना हो, पर क्लिक करें. डैश आइकन का चैन करने पर एक और विंडो खुलेगी, जिसमें सबसे उपर सर्च बार के साथ ही हाल में इस्तेमाल की गई एप्लिकेशन, फाइल और डाउनलोड का संग्रह भी होगा. डैश आपको स्थानिय स्तर वसुदूर की सूचनाय खोजने की अनुमती देता है. डैश की मुख्य विशेश्टाएं, डैश की दो मुख्य विशेश्टाएं हैं, फाइलें वफोल्डर ढूनना और एप्लिकेशन को ढूनना. वर्कस्पेश आपको एप्लिकेशन को एक समूह में करने की अनुमती है, जो अव्यवस्था को कम करता है, और डैस्टॉप निविगेशन में सुधार लाता है. मूलभूत रूप से अबंटू में चार वर्कस्पेश होते हैं. एक वर्कस्पेश से दूसरे वर्कस्पेश पर जाने के लिए लॉंचर पर वर्कस्पेश स्विचर पर क्लिक करें. यह एप्लिकेशन आपको एक वर्कस्पेश से दूसरे वर्कस्पेश पर जाने की अनुमती देता है. विंडोज को बंद करना, अधिक्तम करना, न्यूनतम करना, वो बहाल करना न्यूनतम बटन विंडोज को वर्तमान में दिखाई पढ़ने वाली स्क्रीन से हटा कर उसे लॉंचर में रखा देता है अधिक्तम बटन एप्लिकेशन को Windows की पूरी स्क्रीन पर फेला देता है Windows को बंद करने के लिए विन्डो के उपर बाए कोने पर दिये हुए cross बटन पर क्लिक करें Windows को workspace पर इधर उधर ले जाने या हटाने के लिए माउस के point को window के title bar पर ले जाएं और माउस के buy बटन से click करें तथा buy बटन को दबाए रखते हुए window को खीचें window का आकार बदलने के लिए mouse pointer को window सिरे पर या कोने पर ऐसे रखें कि mouse pointer दो तरफा तीर में परिवर्तित हो जाएगा जिसे resize icon कहते हैं माउस के बाए बटन से क्लिक करें तथा बाए बटन को दबाए रखते हुए विंडो को खीचें कम्प्यूटर पर फाइल का पता लगाने के दो तरीके हैं सीधे लॉंचर के डैश के माध्यम से जिस फोल्डर में फाइल रखी गई हो का पता लगा कर उस तक पहुँशना या सामाने तह उप्योग में लाए जाने वाले फोल्डरों वहाल में ही प्रयुक्त फाइलों में फाइल वह फोल्डर टूल का प्रयोग करना गो मेन्यू सामाने तह प्रयोग में आने वाली फोल्डरों की सुची होती है गो में जाने के लिए अपने माउस को बार पर सबसे उपर ले जाएं और गो को चुने तब इस मेन्यू कम्प्यूटर पर क्लिक करके अपने कम्प्यूटर की फाइलें खोजें यदि आप होम नेटवर्क स्थापित करते हैं तो आपको साजा की गई फाइल या फोल्डरों के लिए मेन्यू में आइटम मिल जाएगा होम फोल्डर का प्रयोग व्यक्तिगत फाइलों को संग्रहित करने के लिए किया जाता है यह है उप्योग करता के लॉग इन नाम से मेल खाता है इसमें बहुत सारे वे फोल्डर होते हैं जो इंस्टोलेशन के दौरान अपने आप बन जाते हैं इसमें डेस्टॉप दस्तावेज, डाउनलोड, म्यूजिक, संगीत, चित्र, पबलिक, टेंपलेट्स और वीडियो शामिल है जैसे विंडो के पास फाइल वो फोल्डरों को खोजने के लिए विंडो एक्स्प्लोरर होता है उसी प्रकार अबन टू फाइल वो फोल्डरों को खोजने के लिए डिफॉल्ट रूप से नॉटिलस फाइल मैनेजर का प्रयोग करता है दीदी, नॉटिलस फाइल मैनेजर कहा है? नॉटिलस फाइल मैनेजर विंडो डेस्टॉप पर एक फोल्डर पर डबल क्लिक करो, नॉटिलस फाइल मैनेजर विंडो खुल जाएगी डिफॉल्ट विंडो में निम्न किशेशताएं होती है मेन्यू बार, टाइटल बार, टूल बार, बाया पैन वर दाया पैन नॉटिलस नविगेट करने के निम्न पद है फोल्डरों के बीच नविगेट करने के लिए नॉटिलस फाइल मैनेजर के बाय पैन में पुस्तक चिन्हों का प्रयोग करें वापस जाने के लिए पाथ बार में फोल्डर के नाम पर क्लिक करें एक दिखने वाले फोल्डर पर डबल क्लिक आपकी उसे नविगेट करने में सहायता करेगा Nautilus के साथ फाइल को खोलने के लिए उसके आइकन पर डबल क्लिक करें अथवा आइकन पर दाया क्लिक करें और ओपन विद के विकल्पों में एक को चुने Nautilus में एक नया फोल्डर बनाने वा सेफ करने के लिए पहले फाइल पर क्लिक करें और फिर Create New फोल्डर पर क्लिक करें उसके बाद बनने वाले डिफॉल्ट फोल्डर का नाम अंटाइटल्ड फोल्डर को इच्छानुसार नाम दें यह Nautilus में सुरक्षित हो जाएगा फाइल या फोल्डर को कॉपी करने या प्रतिलिपी बनाने के स्टेप्स हैं पहले एडिट पर क्लिक करें फिर आइटम पर क्लिक करें अथवा रैट क्लिक करें और पॉप अप मेन्यू से कॉपी चुने अब आप कॉपी की गई फाइल को इच्छित स्थान पर पेस्ट करें कई नॉटिलस विंडोस का प्रयोग करना आप निमन प्रकार से कई नॉटिलस विंडो भी खोल सकते हैं पहले फाइल बनाए तब न्यू विंडो पर क्लिक करें यह नई विंडो खोलेगा और आपको फाइलों या फोल्डरों को दो स्थानों से ड्रैग करने की अनुमति देगा नया टैब खोलने के लिए पहले फाइल पर क्लिक करें फिर न्यू टैब फाइल की ब्राउजिंग के लिए प्रयोग किये जाने वाले स्थान के उपर दो टाब युक्त एक नई पंक्ती खुलेगी दूसरा पैन खोलने के लिए व्यू पर क्लिक करें फिर एक्स्ट्रा पैन पर यह आपको टैब या विंडो के मध्य स्विच किये बिना ही दो स्थानों पर एक साथ देखने की सुविधा देता है आप नॉटिलस या डैश का प्रयोग कर फाइल या फोल्डर को खोज सकते हैं पहले नॉटिलस में गो सर्च फॉर फाइल पर क्लिक करें या कंट्रोल के साथ एफ दवाएं फिर जो खोजना चाहते हों उसे टाइप करें डैश में सबसे उपर सर्च बार में आप केवल खोज का टर्म टाइप करें अबंटू में लिब्रे ओफिस सबसे अधिक लोकप्रिये सुईट है जो डिफॉल्ट रूप से स्थापित होता है यह भी वैसी ही कारे प्रणाली उपलब्ध कराता है जैसे के Microsoft Word, Excel PowerPoint सिर्फ इसके की यह एक मुक्त स्वतंत्र सॉफ्टवेर है इन सभी एप्लिकेशनों तक launcher के द्वारा पहुँचा जा सकता है इसमें निम्नगटक शामिल हैं जो दूसरे ओपरेटिंग सिस्टम में अलग-अलग नामों से पाए जाते हैं Writer, Word Processor, Clack, Spreadsheet, Impress, Presentation, Draw, Drawing Sheet, Base, Database, Math, Equation, Editor क्या मुक्त स्वतंत्र सॉफ्टवेर के विशे में सीखना मज़िदार नहीं था? चलो, अब हम लोग मज़िदार गतिविधी में भाग लेंगे तीदी, क्या मुबाइल फोन वा टाबलेट भी कम्प्यूटर की तरह ओप्रेटिंग सिस्टम रखते हैं? हाँ रोहन, आजकल मुबाइल फोन वा टाबलेट भी पर्सनल कम्प्यूटर के ओप्रेटिंग सिस्टम की खूबियां रखते हैं साथ ही साथ अन्य कूबियां जैसे टच स्क्रीन, सेलूलर, ब्लूटूथ, वाइफाई, जीपीएस मुबाइल, नेविगेशन क्यामरा, वीडियो क्यामरा, स्पीच रिकोगनीशन, आवाज रिकॉर्डर, म्यूजिक प्लेयर वा अन्य विशेशताएं अधिकांश मुबाइल फोनों में Android, Windows अथवा Symbian Operating System होता है ओ, मैं मुबाइल फोनों के विशेश में और बहुत कुछ जाना चाता हूँ, किया आप मुझे सिखा सकती हैं? हाँ, बिल्कुल, चलो यहां से शुरू करते हैं, कि एक मुबाइल फोन में विभेन सुविधाओं का प्रयोग कैसे करते हैं? सबसे पहले यह सीखते हैं कि मुबाइल फोन से कॉल कैसे करते हैं? Call کرने के लिए Keypad पर Phone number टाइप करें यदि आप के पास smartphone है तो home screen पर Phone icon पर जाएं और उस पर TAP दें आप screen पर number पैड देखेंगे जिस number पर आप बात करना चाहते हैं उससे type करें उसके बाद बाई तरफ हरा बटन अथा उत्तर बटन दबाएं स्मार्ट फोन होने पर हरे बटन पर टैप दें, स्क्रीन तरशाएगी कि नंबर डायल हो रहा है, कि connect हो रहा है, इस तरह आप call कर सकते हैं, call समाप्त करने के लिए लाल बटन दबाएं, अथवा लाल बटन पर टैप दें, अब हम सीखते हैं कि call का उत्तर कैसे दें, अथवा निरस्त कैसे करें। जब आपके फोन की घंटी बजे तो उत्तर देने के लिए हरा बटन दबाएं। स्मार्टफोन होने पर बाए से दाए स्वाइप करें। कॉल निरस्त करने के लिए लाल बटन दबाएं। स्मार्ट फोन होने पर दाएं से बाएं स्वाइप करें हम पिछले मिल आए गए नमबर पर कॉल कैसे कर सकते हैं? आसान है, पहले होम स्क्रीन पर बाएं तरफ के हरे बटन को दबाएं यह सभी डायल किये गए, प्राप्त किये गए, वह चूटे नमबरों की सूची दिखाएगा स्मार्ट फोन होने पर फोन आइकन पर टैप दें यह सभी डायल किये गए, प्राप्त किये गए, वह चूटे नमबरों की सूची दिखाएगा उसके पश्चात नंबर चुने और हरा बटन दबाएं इसी तरह स्मार्टफोन होने पर नंबर पर टैप दें नंबर की डायल होने लगेगा आप कॉल इतिहास इस तरह देख सकते हैं पहले स्टैंडबाई मोड में मेन्यू दबाएं स्मार्टफोन होने पर फोन आइकन पर टैप दें तब कॉल रिजिस्टर या कॉल इतिहास या कॉल लॉग चुने उसके बाद यह प्राप्त कॉल, छूटी कॉल, डायल की गई कॉल के तीन टाप दिखाएगा फिर जिस टैप को आप देखना चाहते हैं, उस पर क्लिक करें यह आपको कॉलों की सूची, समय, वतिति के साथ दिखाएगा स्मार्टफोन होने पर सभी कॉलें एक ही सूची में दिखेंगी हरा तीर प्राप्त कॉलें, नीला तीर डायल की गई कॉलें, वललाल तीर जूटी कॉलें दर्शाता है, आप नंबर पर कॉल कर सकते हैं, नंबर को संपर्क बुक में सुरक्षित कर सकते हैं या उस पर संदेश भेज सकते हैं फोन में ध्वनी का स्तर को निम्न रूप से अनुकूल करते हैं सबसे पहले फोन की मुख्य स्क्रीन में मेन्यू बटन दबाएं फिर विकल्प मेन्यू में सेटिंग पर क्लिक करें उसके बाद सेटिंग मेन्यू में साउंड या ओडियो विकल्प चुने उसके बाद sound menu में volume विकल्प ढूंडें ringer या ringtone में volume control पाई जाते हैं अंत में speaker विकल्प पर चुनें वो keypad को उपर नीचे कर volume level सेट करें आपके smartphone में आवाज नियंतृत करने वाले बटन बाहर होते हैं मात्र इधर उधर दबा कर आवाज की प्रवलता नियंतृत की जाती है मैं अपने मित्र का phone number वो अमित का नाम शामिल करना चाहता हूँ मैं कैसे कर सकता हूँ आप नया संपर्क ऐसे जोड सकते हैं जब phone standby mode में हो तो menu दबाएं smartphone होने पर phone icon पर tap दें तब menu विकल्प में अपने phone की phone book पर जाएं यह होम स्क्रीन पर phone के एक चित्र अत्वा शब्द phone, phone book या संपर्क से दिखाई गई होगी अब उपलब्द विकल्पों में new contact का चैन करें पहले जिस संपर्क को आप जोडना चाहते हैं उसका number area code स्क्रीन पर दिखने वाले form पर भरें smartphone में number pad वअंक टाइप करें add to contact पर tap दें और तब create new contact पर और तब form में उप्युक्त स्थानों पर अपने मित्र का पहला वअंतिम नाम लिखें तब उसे संरक्षित करने के लिए save या add to contact दबाएं tap देना सुनिश्चित करें अब नया संपर्क अपने mobile में जुड़ जाएगा phone में पहले से ही संरक्षित संपर्क के विबरन में edit करने के लिए संपर्क का नाम चुने edit का चैन करें tap दें सही विबरन टाइप करें और फिर save का चैन करें tap दें अब मैं आपको सिखाती हूँ कि संदेश कैसे भेजते हैं पहले standby mode में menu दबाएं तब संदेश सेवा फिर लिखित संदेश फिर संदेश बनाएं का चैन करें एक smartphone में home screen पर messaging icon टूंडे उस पर tap दें आप देखेंगे कि संदेशों की सूची खुलेगी संदेश बनाएं संदेश लिखें को चुने smartphone में right message icon पर tap करें text box में संदेश लिखें चित्र या कुछ अन्य जोडने के लिए विकल्प का चैन करें फिर insert object दबाएं स्क्रॉल कर नीचे वांचत picture या object आएं view फिर insert दबाएं नियत स्थान पर प्राप्त करता का नंबर लिखें अत्वा यदि आप सुरक्षित किये हुए किसी संपर्क को संदेश भेजना चाहते हैं तो phone book पर click करें संपर्क का चैन कर okay पर click करें स्मार्ट फोन में प्राप्त करता के नाम के कुछ अक्षर two column में लिखें आप देखेंगे कि contact book से नामों की सूची प्रकट होगी वांचत नाम पर tap दें भेजने के लिए भेजें पर click करें या tap दें प्राप्त करता को message भेज दिया जाएगा मुख्य सूची पर वापस आने के लिए समार्प्त या निरस्त पर click करें tap दें आप अपना संदेश ऐसे पढ़ सकते हैं जब आपको संदेश प्राप्त होता है तो आप home screen में सबसे उपर लिफाफे का निशान का आइकन देखेंगे आप screen पर एक box में एक message received लिखा हुआ देखेंगे नए संदेश को देखने के लिए show दबाएं संदेश पढ़ें दीदी क्या हम mobile phone के द्वारा internet का प्रयोग कर सकते हैं? बिल्कुल रोहन तुम कर सकते हो यह तो बहुत अच्छा है mobile phone द्वारा internet का प्रयोग करने के लिए हमें क्या चाहिए होगा? mobile phone द्वारा internet का प्रयोग करने के लिए आपको चाहिए होगा एक mobile phone जो internet access या उपयोग को समर्थित करता हो एक mobile phone सेवा जो data संचुरन का समर्थन करती हो जैसे 2G, 3G और Wi-Fi phone द्वारा internet तक पहुँशने के लिए data setting के साथ mobile service provider से एक खाता बहुत सारे mobile phone data account setting के साथ ही आते हैं यदि आपका नहीं है तो आपको सेवा प्रदाता के ग्राहक सेवा के इंदर से बात करनी चाहिए आप अपने smartphone पर mobile internet सेवा इस तरह स्थापित कर सकते हैं पहले अपने smartphone के setting menu पर navigate करें smartphoneों में यह apps menu के setting icon के माध्यम से या कभी-कभी notification bar के माध्यम से किया जा सकता है setting menu में आपको wireless और network settings खुजनी होगी ज्यादतर उपकरनों में more या more settings button जो भी उपलब्द हो उस पर click करें जब wireless और network setting हो जाती है तो आप internet, wifi या mobile network के माध्यम से जोड सकते हैं wifi से जुड़ने के लिए निम्न पदों का अनुसरन करें पहले setting विकल्प से अत्वा notification menu में wifi बटन को click करके wifi विकल्प को चालू करें तब आपको उपलब्द internet network कों की सूची दिखाई देगी यदि आपने wifi network पहले से ही save कर रखा है तो यह automatic ही जुड़ जाएगा अन्य था आपको wifi network जिसे आप जोडना चाहते हैं चुनना होगा यदि password की आवशक्ता हो तो उसे enter करें और connect पर click करें internet का उपयोग करने के लिए internet browser का उपयोग करें internet के लिए mobile network जोडना पहले wireless वर network विकल्प में अधिक setting या more setting विकल्प पर जाएं तब mobile network पर click करें वहां आपको mobile data check box को check करना होगा अब internet तक पहुँशने के लिए internet browser का उपयोग करें keypad आधारित फोनों में भी हर कोई बड़ी आसानी से internet का उपयोग कर सकता है पहले menu में जाएं फिर internet चुने तब या तो home page का chain करें अन्यथा home screen में शूने को कुछ क्षण के लिए दबा कर रखें उसके पश्चात web address enter करें और go to address का chain करें तब address एंटर करें और ठीक है का chain करें वेब खोजने के लिए यदि आप पहली बार search कर रहे हूं तो search का chain करें और खोजे जाने वाले विशे को दर्ज करें और search का chain करें मेरी मोबाइल में radio है मैं उसे कैसे सुन सकता हूं radio सुनने के लिए पहले standby mode में menu दबाएं तब media और फिर radio पर जाएं smartphone हुने पर menu में radio icon पर tap दें फिर phone को संगत handset से जोड़ें यह एक antenna की तरह कारे करता है उसके बाद automatic अथवा manual tuning विकल्प का chain करके जो radio channel आप सुनना चाहते हैं का chain करें चैनल सेब करें का विकल्प चुंग channel सुरक्षित करें तब उपर नीचे स्क्रॉल कर volume सेट करें radio बंद करने के लिए विकल्प फिर बंद करें का chain करें tap दें मुझे यह भी बताने दें कि mobile phone पर गाना कैसे बजाते हैं पहले standby mode में menu दबाएं तब फोन में उपलब्द application को देखने के लिए multimedia menu खोलें music application media या gallery के रूप में दर्शाया गया हो सकता है तब music या sound का chain करें smartphone होने पर menu में radio icon पर tap दें अपने media player पर उपलब्द गाने browse करें वह उनमें से अपनी device पर बजाने के लिए एक का chain कर बजाएं गाना बजना रोकने अथवा उसे पुनह बजने देने के लिए play pause play को डबाएं tap दें एक ही button play और pause के लिए कारे करता है music player से निकलने के लिए बाहीं तरफ के लाल बटन को दबाएं smartphone में pause button tap दें आपको अपने phone पर गाने store करने के लिए memory card की आविशकता होगी अब यहां कुछ तरीके हैं कि mobile phone से फोटो कैसे लें पहले standby mode में menu दबाएं तब media चुने और फिर camera चुने smartphone होने पर camera icon ढूंड कर उस पर tap दें तब display screen को view founder की तरह प्रयोग करें उपर नीचे खिसका कर zoom in और zoom out कर सकते हैं smartphone में अपनी उंगलियों की चुटकी को पहला कर अत्वा सिकोड कर screen को फैला कर display का आकार बड़ा वचोटा कर सकते हैं फोटो लेने के लिए select या हां बटन का चैन करें smartphone में camera icon ढूंड कर उस पर tap कर photo कीचें save बटन को दबा कर photo save करें smartphone में photo, album या gallery में swim ही save हो जाती है यह कुछ तरीके हैं जिससे video record किया जा सकता है menu में जाकर photo और फिर video camera का चैन करें smartphone होने पर camera icon पर tap दें तब screen के प्रदर्शन को view founder की तरह प्रयोग करें zoom in और zoom out करने के लिए उपर नीचे स्क्रॉल करें smartphone में अपनी उंगलियों की चुटकी को पहला कर अधवस सिकोड कर से screen पर प्रदर्शन क्षेत्र का आकार बदल सकते हैं recording चालू करने के लिए record को चुने smartphone में होने पर screen पर मौजूद चोटे लाल आइकॉन पर टाप दें recording को रोकने के लिए stop दबाएं smartphone में होने पर लाल आइकॉन पर फिर से टाप दें सनरक्षित करें बटन को दबा कर फोटो सुरक्षित करें smartphone में फोटो अल्बम या गैलरी में स्वैम ही सनरक्षित हो जाती है mobile phone व स्मार्टफोन तीवर गणना के लिए उपयोगी है यह कैसे संभव है calculator के द्वारा calculator प्रयोग करने के तरीके है पहले standby mode में menu दबाएं तब organizer और फिर calculator का चैन करें smartphone होने पर make calculator icon menu में ढूणे और उस पर टाप दें phone के number pad का प्रयोग कर number लिखे फिर जोड़ने घटाने गुणा करने वभाग function का चैन करें फिर दूसरा अंक लिखे उत्तर जानने के लिए बराबर का चिन्ह दबाएं या टाप दें धन्यवाद दीदी आपके कारण मुझे mobile phone के बारे में इतनी जानकारी प्राप्त हुई हाँ बिलकुल रोहन चलो हम टाबलेट के बारे में जानते हैं टाबलेट कम्प्यूटर के छोटे हलके और अधिक प्रवंधनिय रूप है फेतार रहित वले जाने योगे यंत्र हैं जिनमें सूचनाओं तक पहुँशने के लिए अथवा प्रोसेस करने के लिए स्पर्श इन्पुट की तरह प्रयोग होता है टाबलेट में वह ओप्रेटिंग सिस्टम होते हैं जो ग्राफिकल यूजर इंटरफेस GUI उपलब्द कराते हैं और एप्लिकेशनों को चला सकते हैं टाबलेट के सुप्रसेद ओप्रेटिंग सिस्टम है एंडरॉइट, विंडोज व आई ओएस टाबलेट मुख्यता दो भागों में बाटे चाह सकते हैं फोन सुविधा के साथ तथा कॉल सुविधा के बिना टाबलेट जो कॉल सुविधा के साथ होता है उसमें SIM काड के लिए खाचा बना होता है आपको कॉल करने के लिए, प्राप्त करने के लिए तथा संदेश भेजने वर प्राप्त करने के लिए एक SIM काड तथा किसी मोबाईल नेटवर्ग का कनेक्शन की आवशिक्टा होगी टाबलेट जिसमें कॉल सुविधा नहीं होती है उसमें sim card के लिए slot नहीं होगा लेकिन उसमें अन्य सभी विशेश्टाएं समान होती हैं तब भी आप internet के प्रयोग से कॉल करने में समर्थ होंगे चलो अब हम टाबलेट की कुछ विशेश्टाओं के बारे में जानते हैं। निम्न तरीके से टाबलेट पर म्यूजिक सुना जा सकता है सर्वप्रथम एप्लिकेशन मेन्यू पर जाएं तब म्यूजिक पर टाप देकर पार्ष या बैग्राउंड संगीत इंटरफेस को एंटर करें अब आपको म्यूजिक फाइल सुची को हाल ही में अल्बम कलाकार, गीत, प्ले लिस्ट या शैलियों में उचित विकल्प का चैन करके वर्गिकरित कर सकते हैं फिर गानों को एक सेकिंड के लिए दबाएं, टाप दें जिससे विकल्प मेन्यू प्रकट हो जाएगी इसके बाद आप प्ले, अड़ टू प्ले लिस्ट, शौप फॉर आर्टिस्ट, डिलीट या सर्च विकल्पो में से किसी एक का चैन कर सकते हैं तब प्ले पर टाप देकर पार्श्व संगीत इंटरफेस को एंटर करें और फिर बजाने के लिए गानों पर टाप दें निम्न तरीके से टाबलेट में फोटो खीची जा सकती है सर्व प्रतम एप्लिकेशन मेन्यू पर जाएं और कैमरा आइकॉन पर टाप देकर कैमरा इंटरफेस को एंटर करें तब फोटो मोड जुन्ने इच्छित फोटो मोड पर टाप दें कैमरे को विशे की ओर केंद्रित करें आटो फोकस को सक्रिय करने के लिए स्क्रीन पर किसी स्थान को छुएं और दबाई रखें फोटो लेने के लिए उंगली उठाएं टाबलेट से वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए सर्व प्रथम एप्लिकेशन मेनू पर जाएं और कैमरा आइकॉन पर टाप देकर कैमरा इंटरफेस को एंटर करें तब विडियो मोड चुनने के लिए फोटो मोड में पसंद किये हुए आइकॉन पर टाप दें पहले एल्बम ढूंड करें पहले एल्बम ढूंड कर उस पर टाप दें। फिर जिस फोटो या वीडियो को देखना चाहते हैं उस पर टाप दें। आगे की फोटो देखने के लिए बाई और धकेलें। तथा पीछे की फोटो या वीडियो देखने के लिए दाई और धकेलें। वीडियो देखने के लि पर टाप दे, यदि प्लेबैक नियंतरन प्रदर्शित नहीं हो रहे हैं, तो उन्हें देखने के लिए स्क्रीन पर टाप दे, वीडियो रोकने के निम्नपद है, जब वीडियो चल रहा हो तो प्लेबैक नियंतरन देखने के लिए स्क्रीन पर टाप दे, उसके बाद वीडि वीडियो चलने के दौरान प्लेबैक नियंतरन देखने के लिए स्क्रीन पर टैप दें। इसके बाद वीडियो को तेजी से आगे ले जाने के लिए प्रोग्रेस बार मारकर को दाई और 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 पीछे ले जाने के लिए बाई और खीचे। टाबलेट में इबुक पढ़ने के लिए पहले टाबलेट में इंस्टॉल किये हुए डिफॉल्ट बुक रीडर पर जाएं। फिर बुक रीडर आइकॉन पर टैप दें। उसके बाद पूर्वस्थापित किताबों में से जो किताब पढ़नी हो उसका चैन करें। फिर प्रारंब करने के लिए बुक्स आइकॉन पर टाप दें। मैंने सुना है कि आप टाबलेट से इमेल बेज वो प्राप्ट कर सकते हैं। इंटरनेट ब्राउजर आइकॉन पर क्लिक करें। फिर इमेल आइकॉन पर क्लिक करें। एक विंडो खुलेगी जिसके शीर्ष पर एक शेतिश बार होगा। जिस इमेल सर्विस प्रदाता का उप्योग करना चाहते हों। उसका यूरल एंटर करें। उदाहरन के लिए www.g इमेल.com अब दिये गए स्थान पर यूजर नेम वह पासवर्ट डालें। वह साइन इन पर टाप दें। यहां इस प्रष्ट पर कंपोज या राइट निव पर टाप दें। नई विंडो में सेवा में केक शेत्र में प्राप्त करता का इमेल आइडी एंटर करें। विशे अべले जब आपको कोई इमेल प्राप्त होगी तो स्क्रेन पर सबसे उपर एक लिफाफा बन कर आएगा। आईकॉन को देखने के लिए स्क्रीन को नीचे खिसकाएं। यथा क्रम मैन्यू में इमेल भेजने वाले के आइकन पर जाएं। अब आईकॉन पर टाप दें। स्क या तो टाबलेट पर स्थापित File Manager का प्रयोग करें या तो Home Screen पर स्थित Online Search Engine का प्रयोग करें File Manager का प्रयोग करके Home Screen पर File Manager या File Browser आप ढूड़ें उस पर टाप दें यह सबसे उपर My File दिखाएगा सूची से बांचित File या Folder को ढूड़ें उसे खोलने के लिए उस पर टाप दें Search Engine का प्रयोग करके Home Screen पर Magnifying Glass की तरह दिखने वाले Search आइकॉन को ढूड़ें उस पर टाप दें जिससे एक नई विंडो प्रकट होगी आप देखेंगे कि उस पर एक शैतिच टाप में Search लिखा होगा उसमें जो सूचना आप ढूड़ना चाहते हैं उसके पहचान शब्द लिखें Online Search का परिनाम स्क्रीन पर आजाएगा इसको खोलने के लिए वांचित पर टाप दें हम टाबलेट से संदेश कैसे भेज़ सकते हैं? टाबलेट से संदेश भेजने के लिए निम्न पदों का अनुसरन करें Home स्क्रीन पर Messaging आईकॉन ढूड़ने अत्वा Menu आईकॉन पर टाप दें सभी एप्लिकेशनों में Messaging आईकॉन ढूड़ने Messaging आईकॉन पर टाप देने पर आप प्राप्त संदेशों की सूची देखेंगे Right New आईकॉन खोजें जो की स्क्रीन पर एकलिफाफे के साथ जमा के चिन्ह अत्वा पैंसिल के साथ जमा के चिन्ह द्वारा प्रदर्शित किया गया होगा उस पर टाप दें टू कॉलम में प्राप्त करता के नाम के कुछ शब्द लिखें आप कॉंटाक्ट बुक से कुछ नामों की सूची देखेंगे वांचित नाम पर टाप दें वह नाम टू कॉलम में छप जाएगा Right Message पर टाप दें और अपना संदेश लिखना प्राप्त करें संबंदित आइकॉन पर टाप दें आप फाइल, दस्तावेज, फोटो या म्यूजिक फाइल अपने संदेश के साथ जोड़ सकते हैं Send आइकॉन पर टाप दें आपका संदेश बेज दिया जाएगा इस प्रकार आप प्राप्त किया हुआ संदेश पढ़ सकते हैं जब आपको संदेश प्राप्त होगा तो स्क्रीन के वूपर आपको Messaging आईकॉन दिखाई देगा अत्वा Home Screen के Messaging आईकॉन पर एक अंक लिखा पाएंगे जो की प्राप्त नए संदेशों की संख्या दर्शा रहा होगा, उस पर टैप दें यह messaging विंडो खोलेगा जिसमें प्राप्त हुए संदेशों की सूची होगी जो संदेश आप पढ़ना चाहते हों, उस पर टैप दें पहला वाइफाई से जोड़ कर टाबलेट वाइफाई निमन रूप से जोड़ा जाता है पहला आप अपने टाबलेट के सेटिंग मेनियो में जाएं, वाइफाई का विन्यास या कन्फिगरेशन चित्र में दिया है आपको उपलब्द इंटरनेटवर्कों की सूची दिखाई देगी, आपको वाइफाई नेटवर्क चुनना होगा जिससे आप जुनना चाहते हैं यदि पासवर्ड की आवश्यक्ता हो तो पासवर्ड डालें और कनेक्ट पर क्लिक करें इंटरनेट ब्राउजर का प्रयोग कर इंटरनेट चलाएं आप टैबलेट को मुबाइल नेटवर्क के द्वारा भी इंटरनेट से जोड सकते हैं इसका तरीका यह है पहले यह सुनिश्चित करें कि आपके टाबलेट में मोबाइल नेटवर्क वाला सिम कार्ड है तब टाबलेट के द्वारा इंटरनेट से जोड़ें आप नोटिफिकेशन बार को नीचे खीच सकते हैं और मोबाइल डाटा विकल्प का चैन कर सकते हैं या आप वारलेस नेटवर्क विकल्प में मोर सेटिंग्स में जा सकते हैं तब मोबाइल नेटवर्क बटन पर क्लिक करें जहां आपको मोबाइल डाटा चेक बॉक्स को चेक करना होगा एक बार क्लिक किये जाने के पस्चात आपका टाबलेट मोबाइल नेटवर्क प्राप्त करना शुरू कर देगा इंटरनेट चलाने के लिए इंटरनेट ब्राउजर का प्रयोग करे दिदी आपने का था कि कुछ टैबलेट फोन की तरह भी प्रयोग किया सकते हैं हम यह कैसे कर सकते हैं? जब आपका टाबलेट बंद हो तो आपको उसके SIM card स्लोट में वैदे GSM SIM card डालना होगा. चलो हम देखते हैं कि टाबलेट से phone call कैसे कर सकते हैं. Home screen पर receiver icon पर tap दे. आप जो phone करना चाहते हैं उसके नमरों को दबाएं. Receiver icon पर tap दे. उसके बाद जब वह जुड़ जाएगा तो आप बात कर सकते हैं. यदि आप संपर्क पुस्तिका अत्वा संपर्क सूची से किसी को phone करना चाहते हैं तो निम्न पदों का अनुसरन करें. पहले अपने टाबलेट की phone book अत्वा संपर्क सूची में जाएं. फिर उस नाम को खोजें जिससे आप बात करना चाहते हैं. उसके बाद जिसको संपर्क करना है उसके नाम पर tap दे. फिर जिससे संपर्क करना है उसके नमबर पर tap दे. फिर संपर्क जुड़ने पर बात करें. चलो मैं तुम्हें टाबलेट की अन्य विशेश्टाओं के बारे में बताऊं. सच में? रोहन टाबलेट में कई भाशाएं संचित होती हैं. आप टाबलेट को जिस भाशा में चलाना चाहते हैं उस भाशा का चैन कर सकते हैं. चलो अब हम टाबलेट में भाशा नियत करना सीखें. पहले एप्लिकेशन मेन्यू में सेटिंग पर टाप दें और सूची में से भाशा वह एंटर करें, का चैन करें. फिर भाशा पर टाप दें और आप भाशाओं की सूची देखेंगे. उसके बाद वांचित भाशा पर टाप दें और वह भाशा तुरंथ ही सेट हो जाएगी. यही पर आप कीबूर्ट की भी वह भाशा चुन सकते हैं, जिसे आप इंपुट करते समय स्क्रीन पर देखना चाहते हैं. तिथि वह समय नियत करने के लिए निम्न पदों का अनुसरन करें. एप्लिकेशन मेनु में सेटिंग पर टाप दें और सुची में से तिथि वह समय का चैन करें. ओटोमेटिक को चुने जिससे तिथी वह समय स्वतह नेटवर्क का प्रयोग करते हुए सेट हो जाएगा अथवा ओटोमेटिक को निरस्त करके अपने अनुसार सेट करें दी दी आप मुझे टैबलेट में एप्लिकेशन को इंस्टॉल करना सिखा सकती है हाँ बिलकुल एप्लिकेशन या एप टाबलेट की मुख्य विशेश्चताएं होती है जो आपके सेवाएं प्राप्त करने के रास्ते और भी आसान बना सकती है टाबलेट में नए एप्लिकेशनों को पाने के तरीके पहले टाबलेट के मेनू विकल्प में जाएं और फिर मेन्यू में Play Store विकल्प पर टैप दें। यदि शुलक रहित एप्लिकेशन है तो आप केवल Install बटन पर टैप दें और आपका टैबलेट स्वता एप्लिकेशन को डाउनलोड वो इंस्टाल कर देगा। यदि एप का मूले है तो आप एक क्रे करें का बटन देखेंगे जिसको दबाते ही एक पॉप अप पॉक्स खुलेगा जिसमें यह सवाल हुगा कि क्या आप एप खरीदना चाहते हैं। आपका विकल्प चुनकर जिसकी पुष्टी किये जाने पर आपको डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड की जानकारी वबुक्तान का विवरण भरना होगा। फिर एप्लिकेशन को इंस्टॉल करने के लिए स्क्रीन पर आने वाले निर्देशों का पालन करना होगा। अब हम लोग मज़ेदार गती विधी में भाग लेते हैं।